चाहे कपड़े हो, ग्रोसरीज हो, दवाइयाँ हो या हो कोई भी घर का अन्य सामान और आपको चाहिए हो इंस्टेंट डिलीवरी, अभी डाउनलोड करिए Big Bliss app. Big Bliss app पहुंचाएगा सारा सामान 10 मिनट में। बिग ब्लिस ऐप है खुशियों की अपनी दुकान। यहाँ से बढ़ेंगे अपनी अगली खबर की तरफ जो निकल के सामने आ रही है मूंग की। तो खाद्यान्न, सोयाबीन, धान की भरपूर पैदावार करने वाले मध्य प्रदेश के होशंगाबाद के नर्मदापुरम जिले ने इस बार अपने पुराने सभी रिकॉर्ड तोड़ते हुए ग्रीष्मकालीन मूंग की बुआई का सबसे अधिक बुआई का रिकॉर्ड बना लिया है। आपको बता दें कि प्रदेश ही नहीं बल्कि देश में सबसे अधिक ग्रीष्मकालीन मूंग की बुआई हुई है यहाँ पर। इस बार नर्मदापुरम जिले में दो लाख बत्तीस हजार हेक्टेयर में मूंग की बुआई हुई है। तवा बांध से सिंचाई के लिए पर्याप्त पानी मिलना तथा असिंचित क्षेत्र वाले इलाकों में ट्यूबवेल से भरपूर सिंचाई को हो रही है। इस बार की फसल बीते वर्षों से अच्छी बताई जा रही है। रोग भी कम ही लग रहा है। बुआई समय पर होने से कटाई के लिए भी पर्याप्त समय मिलने की उम्मीद किसानों को बनी हुई है और किसानों का अनुमान भी है कि इस बार फसल अच्छी होने से पिछले वर्षों से अधिक पैदावार होने की भी संभावना है। आपको बता दें कि पिछले वर्ष नर्मदापुरम जिले के किसानों ने 10 अरब रुपए की मूंग बेची थी। इस बार उससे भी ज्यादा का लाभ होने की संभावना किसानों में नजर आ रही है। बीते वर्ष किसानों ने दो लाख आठ हजार हेक्टेयर में मूंग की बुआई की थी। इस बार चौबीस हजार हेक्टेयर ज्यादा में बुआई हुई है। पिछले वर्ष सरकारी रिकॉर्ड में 9 अरब 40 करोड़ की मूंग खरीदी हुई थी। अस्सी हजार छह सौ बारह किसानों ने मूंग की फसल लगाई थी। उससे पूर्व 2020 में एक लाख बयासी हजार दो सौ हेक्टेयर क्षेत्र में मूंग की फसल ली गई थी, जो बारिश जल्दी आने के कारण कई किसानों की मूंग खराब भी हो गई थी। समर्थन मूल्य पर बीते वर्ष सात हजार एक सौ छियानवे रुपए प्रति क्विंटल के भाव मिले थे। वहीं इस बार इससे अधिक में मूंग निकलने की संभावना है। इसलिए पिछले वर्ष से ज्यादा राशि किसानों के खाते में आएगी, जिसका लाभ व्यापारियों तथा बाजार में भी होता है। किसानों के पास नकद राशि आने पर उनके द्वारा खरीदी करने से बाजार में भी ग्राहकी का असर बढ़ता है। वहीं किसानों का कहना है कि ग्रीष्मकालीन मूंग की फसल पूरी तरह पानी पर निर्भर करती है। 60 दिन की फसल को लगातार कम से कम 30 दिन पानी चाहिए ही चाहिए। वहीं तवा बांध से भरपूर पानी मिलता है। इसके साथ ही किसानों ने पिछले 10 वर्षों में अपने खेतों में जो ट्यूबवेल तैयार किए हैं, उसका भी परिणाम है कि मूंग की यहाँ पर नर्मदापुरम जिले में भरपूर खेती होने लगी है।
इस बार अधिकांश किसानों ने पूर्व से ही मूंग की बुआई करने का मन बना लिया था और चना, इससे पहले चने की फसल जल्दी काट दी थी, जिससे किसानों को मूंग की बुआई करने का पर्याप्त समय भी मिला। आपको बता दें कि जिन किसानों ने गेहूं की बुआई की थी, उन्होंने भी गेहूं की फसल काटने के तुरंत बाद मूंग की बुआई कर दी है और उनकी फसल की इस समय जो स्थिति है वो भी ठीक-ठाक ही नजर आ रही है। तो यानी कि सिर्फ मध्य प्रदेश में ही नहीं बल्कि पूरे देश में, पूरे भारत में मध्य प्रदेश के होशंगाबाद के नर्मदापुरम जिले में सबसे ज़्यादा इस बार मूंग की बुआई देखने को मिल रही है और जो फसल की जो हालत है अभी तक ठीक-ठाक ही बताई जा रही है और किसानों को ऐसी उम्मीद है कि इस बार फसल ज़्यादा रहने के बावजूद भी दाम अच्छे रहेंगे और जो पैदावार है वो भी अच्छी ही देखने को मिलेगी। कोरोना के इस दौर में आपको नहीं जाना बाहर, बिग ब्लिस पहुंचाएगा सारा सामान आपके घर 10 मिनट के अंदर। तुरंत डाउनलोड करें बिग ब्लिस ऐप, खुशियों की अपनी दुकान।